नमस्कार प्रिय दर्शकों, आज हम इस वीडियो में धनु राशि वाले जातकों को मार्च का महीना कैसा जाएगा इसके बारे में जानेंगे। धनु राशि का प्रतीक धनुष लिया हुआ मनुष्य और आधे घोड़े के समान होता है। धनु राशि का स्वामी बृहस्पति ग्रह होता है। इस राशि के जातक द्विस्वभाव के होते हैं। इस कारण से कई बार अनिर्णय की स्थिति बन जाती है। ये लोग रोमांच से भरपूर और साहसी होते हैं। बृहस्पति इनका स्वामी ग्रह है, इसलिए इनका झुकाव धार्मिक प्रवृत्तियों की ओर होता है। धनु राशि वाले जातकों पर गुरु का प्रभाव होता है, इसलिए ये बुद्धिमान, प्रतिभाशाली और विवेकी होते हैं। इसके अलावा ये लोग साहसी, मेहनती होते हैं। ये हार मानने वालों में से नहीं होते। सफलता के लिए पूरा जी जान लगा देते हैं। ये लोग मस्ती करने वाले भी होते हैं। धनु राशि के जातकों का महीना आध्यात्मिक उन्नति व करियर की उन्नति आदि की दृष्टि से भाग्यशाली होता है। तीसरे भाव में शनि, द्वितीय भाव का स्वामी शनि होने के कारण इन जातकों की आर्थिक स्थिति भी इन माह मजबूत रहेगी। धन की वृद्धि धीरे धीरे होगी। अगर आप सोच रहे हैं कि अचानक से धन की प्राप्ति होनी तो यह संभव नहीं है। इस महीने के मध्य में सकारात्मक परिणाम मिलेंगे। यात्रा, धन भाग्य, करियर के मामले में यह महीना अनुकूल रहेगा। शनि को अनुकूल रूप से तीसरे भाव में है, इस कारण से इस राशि के जातकों को विदेश में काम करने का मौका मिल सकता है। जो जातक इस माह व्यापार कर रहे हैं वे अपने प्रतिस्पर्धियों से आगे निकल सकते हैं और अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। जातक अपने व्यवसाय के संबंध में एक अनूठी रणनीति विकसित करने में सक्षम होंगे। मार्च का यह महीना आपके जीवन के लिए कैसा रहेगा और परिवार, करियर, स्वास्थ्य, प्रेम आदि के क्षेत्र में कैसा होगा, यह जानने के लिए राशिफल विस्तार से सुने। कार्य क्षेत्र धनु राशि के लिए यह महीना करियर की दृष्टि से अनुकूल रहेगा, क्योंकि महीने के मध्य में शनि चंद्रमा राशि के तीसरे भाव में स्थित है। इस महीने करियर में आपकी स्थिरता आएगी और सफलता प्राप्त होगी। सप्तम भाव में मंगल की स्थिति इन जातकों को नौकरी के नए अवसर प्राप्त करने में सक्षम बना सकती है।
इस माह नौकरी के सिलसिले से विदेश की यात्रा भी कर सकते हैं। जो जातक व्यापार के क्षेत्र में है, उन्हें इस महीने के अंत में व्यापार से भरी राजस्व अर्जित करने का अवसर मिलेगा। सप्तम भाव के स्वामी के रूप में बुध महीने के अंत से पंचम भाव में स्थित होगा, जिसके कारण आप अपने व्यवसाय के क्षेत्र में आगे बढ़ सकते हैं और प्रतिस्पर्धा कर सकते हैं। आर्थिक स्थिति, वित्तीय मामलों में धनु राशि के जातकों को अच्छा परिणाम प्राप्त होगा। इस माह जातकों को आसानी से धन की प्राप्ति होगी। इस माह बृहस्पति चतुर्थ भाव में है, जो धन का प्रतीक है। एकादश भाव में केतु की उपस्थिति के कारण आपको अच्छे धन का लाभ मिलेगा। आपको सलाह दी जाती है कि जो भी आप पैसा कमाते हैं, उनमें से कुछ आध्यात्मिक कार्य के लिए दान करें। जिन लोगों ने शेयर मार्केट में पैसा लगाया है, उन्हें अच्छा रिटर्न्स मिलने की संभावना है। जातकों को संपत्ति में पैसा लगाने और उससे अच्छा लाभ कमाने का मौका मिल सकता है। जो लोग व्यवसाय में है, वह महीने के मध्य तक अच्छा रिटर्न्स अर्जित करने में सक्षम होंगे। स्वास्थ्य, शनि के तीसरे भाव में होने के कारण धनु राशि के जातक फिट रहेंगे। तीसरे भाव में शनि की उपस्थिति इन जातकों को अधिक साहसी और केंद्रित बना सकती है, लेकिन चतुर्थ भाव में गुरु की उपस्थिति इन जातकों को सुख सुविधा से वंचित कर सकती है। ये जातक असुरक्षित भावनाओं के कारण वे मानसिक तनाव का शिकार हो सकते हैं। एकादश भाव में केतु की उपस्थिति इन जातकों को कुछ शक्ति और दृढ़ संकल्प प्राप्त करने में सक्षम बना सकती है। पंचम भाव में राहु के कारण इन जातकों को सिर दर्द हो सकता है। प्रेम व वैवाहिक जीवन, धनु राशि के जातकों को महीने के मध्य में प्रेम और दाम्पत्य जीवन में सकारात्मक परिणाम मिलेंगे। इस महीने के मध्य में शुक्र पंचम भाव में होने और यह प्रेम के संबंध में अच्छे परिणाम ला सकता है। वहीं जिनकी अभी तक शादी नहीं हुई है और जो लोग शादीशुदा रिश्ते में हैं, उन्हें भी अनुकूल परिणाम मिल सकते हैं। अगर आप सिंगल हैं और शादी की योजना बना रहे हैं तो महीने के अंत तक शादी के शुभ योग बन सकते हैं। वहीं महीने की शुरुआत में पंचम भाव में राहु के मौजूद होने के कारण आपके प्रिय के साथ प्रेम में और वैवाहिक जीवन में हल्का फुल्का टकराव हो सकता है। इसके साथ ही अहंकार से संबंध कमजोर हो सकते हैं। रिलेशनशिप में रहने वाले और शादीशुदा रिश्ते में रहने वाले जातकों के लिए महीने की शुरुआत चुनौतीपूर्ण हो सकती है। दाम्पत्य जीवन के बीच सम्मान की कमी हो सकती है। जातकों को सलाह दी जाती है कि जीवन में खुशी बराबर रखने के लिए खुद पर कंट्रोल करना बहुत जरूरी होगा।
पारिवारिक जीवन। धनु राशि के जातकों को इस माह पारिवारिक जीवन में अच्छे परिणाम मिल सकते हैं। चौथे भाव में बृहस्पति की उपस्थिति, तीसरे भाव में शनि की उपस्थिति होने के कारण परिवार में खुशी और संतुष्टि बनी रहेगी। परिवार के बीच विश्वास और प्यार बना रहेगा। हर कोई जातक से खुश रहेगा। आप अपने परिवार के सदस्यों से प्रति प्रेम इजहार करने और अच्छा तालमेल बिठाने में सक्षम होंगे। हालांकि इस महीने के उत्तरार्ध में परिवार में कुछ समस्या हो सकती है, क्योंकि शुक्र पंचम भाव में है और इसके कारण पारिवारिक जीवन में आपसी तालमेल और खुशियां धीरे धीरे गायब हो सकती है। उपाय के तौर पर प्रतिदिन भगवान शिव की पूजा करें। ओम गुरुवे नमः का प्रतिदिन 108 बार जप करें। मंगलवार के दिन राहु ग्रह का हवन यज्ञ करें।